नमस्कार दोस्तों, जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती हैं दोस्तों, पावर कट की समस्या अमूमन हर शहर में कमोबेश होते रहती है, लेकिन कुछ शहर ऐसे होते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा पावर कट होती है। ले लीजिए मेरे शहर का एग्जाम्पल, मैं पिछले पाँच छः साल से परेशान हूँ पावर कट को लेके। लगभग हर रोज़ गर्मियों में तीन, चार, पाँच, छः छः घंटे तक कभी कभार तो पावर कट हो जाती है। वैसे सिचुएशन में अगर फैमिली को कोई लेकर रहता है एक वन बी एच के फ्लैट में, टू बी एच के में, छोटे जगह पे किसी या बड़े जगह पे, बाहर निकल नहीं सकते हैं, रात में सोने चलें तो पावर चली गई तो प्रॉब्लम होती है। तो वैसे सिचुएशन में मैं पिछले पाँच साल से परेशान था, पाँच छः साल से। एक फ्रेंड ने मुझे दो साल पहले सलाह दिया कि इन्वर्टर ले लो, एक बैटरी ले लो, बढ़िया रहेगा, आराम से नींद करना। मैंने दो साल पहले ये इन्वर्टर लिया, सिक्स हंड्रेड वी ए का इन्वर्टर है, और ये एक बैटरी लिया, ट्यूबुलर बैटरी जो कि एक सौ बीस ए एच का है। और मैं सोचा कि चलो मेरी समस्या दूर हो जाएगी, लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही रात को बारह बजता था, ग्यारह बजे सोने चले, बढ़िया थोड़ा बहुत नींद आए तो बैटरी जो है ख़त्म। फिर मेरे पिछले साल एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि एक और बैटरी ले लो, शायद बैटरी की प्रॉब्लम है। मैंने एक और बैटरी ले लिया, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम जो है वही की वही है। प्रॉब्लम इसलिए हुआ, इसलिए हो रहा था कि बैटरी जो है चार्ज ही नहीं हो पा रही है, because of current, electricity power नहीं है तो चार्ज कैसे होगी, जब चार्ज नहीं होगी तो रात में बैकअप कैसे देगा। तो आप कितनी ही बैटरीज रख लें कोई सॉल्यूशन नहीं है जब तक से एक power source, alternate power source नहीं मिले आपको। लेकिन इस साल ये समस्या मेरी दूर हो गई है बिल्कुल। कैसे दूर हुई आपको बताता हूँ। एक कंपनी है लूम सोलर जिसका नाम है, और ये सोलर प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर कर, खास करके अगर बात करें तो सोलर पैनल्स की बात करें तो मोनो क्रिस्टलाइन पैनल्स जो होते हैं वो मैन्युफैक्चर करती है, और साथ साथ एसी मॉडल्स भी मैन्युफैक्चर करती है। उसके साथ साथ उसके और भी जो सप्लीमेंट्री चीज़ें होती हैं वो मैन्युफैक्चर करती है, और लोगों को ऑनलाइन भी सेल करती है, और साथ साथ इसके बहुत सारे रीसेलर्स हैं वो भी सेल करते हैं। तो उन्होंने मुझे कुछ पैनल्स भेजे हैं, कुछ स्टैंड्स भेजे और उसके एक्सेसरीज भेजे हैं, और बोले हैं कि आप बहुत सिंपल है, आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए, खुद से कर सकते हैं, और करके आप कनेक्ट कर लीजिए अपने बैटरी के साथ, और देखिए फिर आपका ये बैटरी जो है फुल चार्ज होएगा। आपके यहाँ धूप अच्छा रहता है, हमारे यहाँ बहुत गर्मी पड़ती है, धूप अच्छा रहता है। तो मैंने ये चीज़ आजमाया और आराम से सुबह सात से आठ बजे से लेकर शुरू होता है और पाँच छः बजे तक धूप रहता है गर्मियों के दिन में, फुल चार्ज होता है आराम से, आराम से खराटे लेते हुए रात भर निश्चिंत फैमिली के साथ सोते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। दोस्तों आपको यकीन नहीं हो रहा है, चलिए आपको हम ले चलते हैं, अभी एक बैटरी को लेकर चलते हैं हम बाहर, और उनके पैनल्स को इंस्टॉल कैसे किया था वो सारी चीज़ें दिखाऊंगा मैं आपको, उसके साथ साथ टेस्ट करूंगा, एक्सपेरिमेंट दिखाऊंगा। ये एक बैटरी जो है अभी डिस्चार्ज कर दिया हूं, आपको एक्सपेरिमेंट के तौर पर दिखाने के लिए इसका पावर कितना है वो भी दिखाऊंगा, अब ये कितना प्रोवाइड कर रहा है। और बाद में मैं सुबह के समय इसे चार्ज में लगाऊंगा और रात में फिर शाम में आपको दिखाऊंगा कि कितना वोल्टेज पहुँच गया है, फुल चार्ज हुआ है या नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल।
दोस्तों अभी सुबह के आठ बजने लगे हैं और धूप जो है वो काफ़ी अच्छा जो है छत पे आने लगा है मेरे। और ये देखिए पैनल पे पूरी तरीके से धूप पड़ रहा है अच्छे तरीके से और ये इलेक्ट्रिसिटी जो है वो प्रोड्यूस करना शुरू कर चुका है। अब आपको हम दिखाते हैं इधर ये बैटरी है हमारी और इधर मल्टीमीटर वगैरह जो है मैं लेकर आ गया हूँ चेक करने के लिए। सबसे पहले चेक करेंगे कि ये पैनल जो है कितना वोल्टेज प्रोड्यूस कर रहा है। जंक्शन बॉक्स की तरफ से ये वायर आ रहा है और ये देखिए पॉजिटिव नेगेटिव हमने यहाँ कनेक्टर कनेक्ट कर दिया है जो मिला था इसके साथ। और इसे ले चलते हैं हम यहाँ पे इसका छोर और इस छोर पे मल्टीमीटर से हम कनेक्ट करेंगे और चेक करेंगे इसका कितना ये वोल्टेज प्रोड्यूस कर रहा है। तो सबसे पहले हम मल्टीमीटर को मैंने कनेक्ट कर दिया इस प्रोब में, कॉमन और वोल्टेज वाला, और उसके बाद इसे हम जो है इस पर सेट करते हैं। तो दोस्तों हमने इस ब्लैक वाले को ब्लैक वाले के साथ कनेक्ट कर दिया, आप देख सकते हैं 21.4 वोल्ट जो है ये प्रोड्यूस कर रहा है हमारा Solar Panel अभी सुबह की कंडीशन में। और ये जो बैटरी है 12 वोल्ट की है, इसे चार्ज करना होगा मुझे। तो और फ़िलहाल अब बैटरी की वोल्टेज आपको चेक करके मैं दिखाता हूँ कि कितना बैटरी जो है आ, वो चार्ज एक्चुअली ये फुल्ली डिस्चार्ज मैंने कर दिया है चेक टेस्ट करने के लिए। और आमतौर पर बैटरी को फुल्ली डिस्चार्ज नहीं करते हैं। फुल्ली डिस्चार्ज मतलब फिर भी इन्वर्टर पे नहीं चलेगा, अगर आप कनेक्ट करेंगे लोड्स तो वो बताएगा लो बैटरी। तो वैसे में भी 10 से या 11 के आसपास आपको वोल्टेज मिलेगा जब डिस्चार्ज होता है तो, और चार्ज होगा तो लगभग साढ़े बारह तेरह के आसपास आता है। तो आपको चेक करके दिखाते हैं इस मल्टीमीटर से। चलिए दोस्तों अब इस बैटरी को हम दिखाते हैं कि ये कितना चार्ज है। और इसके लिए हमने इसका पॉजिटिव जो है वो पीले वाला पॉजिटिव है, रेड वाला एक साथ कनेक्ट कर दिया है मल्टीमीटर के, और ब्लैक वाला छोर जो है खाली है। तो इसे हम कनेक्ट करते हैं जो कि अभी कनेक्टेड है। तो ब्लैक वाले को मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना वोल्टेज है, ये बताएगा आपका। ये देखिए ये लगभग 10.3 वोल्ट्स जो है वो अभी दिखा रहा है। 10 वोल्ट हो गया, आमतौर पे 12 से ऊपर रहता है। और ये 10 10.3 मैं इसे हटा के दिखाता हूँ आपको, हटा दिया मैंने, फिर आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। ये 10 वोल्ट प्रोवाइड कर रहा है हमें, ओके, 10.3 वोल्ट प्रोवाइड कर रहा है फुल्ली डिस्चार्ज कंडीशन में ये हमारा 12 वोल्ट का बैटरी। चलिए दोस्तों अब हम चार्ज करते हैं इस पैनल से इस बैटरी को। और ये देखिए ये जो है कनेक्टर की तरफ से वायर आए हुए हैं पैनल में से, और इस वायर को हम कनेक्ट कर दिए हैं, पॉजिटिव वाले को कनेक्ट कर दिया हमने इसके पॉजिटिव से, और नेगेटिव को कनेक्ट करेंगे इससे। लेकिन एक चीज़ आपको बताना चाहें कि आप डायरेक्ट इसे कनेक्ट ना करें, क्योंकि इसमें वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा आता है और ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वोल्टेज पे चार्ज करना बैटरी के लाइफ को ख़राब करता है, कमज़ोर करता है बैटरी को। इसलिए आप हमेशा यहाँ पे जो है वो कंट्रोलर, चार्ज कंट्रोलर का इस्तेमाल करें और बीच में चार्ज कंट्रोलर लगाकर ही चार्ज करें ताकि आपकी बैटरी सेफ साइड रहे हमेशा। फ़िलहाल ये एक्सपेरिमेंट के लिए मैं कर रहा हूँ, इसलिए मैं डायरेक्टली कनेक्ट करने जा रहा हूँ। जैसे ही कनेक्ट करूँगा ये चार्ज हो जाएगा, चार्ज होना शुरू हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हम आपको थोड़ा ये करंट चेक करके बता दें कितना करंट अभी सुबह के समय प्रोवाइड कर रहा है। ये लगभग साढ़े आठ हो रहा है अभी और साढ़े आठ सवा आठ हो रहा है। और कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। करंट हमेशा सीरीज में चेक होती है और इसे मैं कनेक्ट करता हूँ। लेकिन उससे पहले करंट चेक करने के लिए ये थोड़ा नॉब्स को आपको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा यहाँ पे इसे, और इसे जो है वोल्टेज वाले को हम ट्रांसफ़र कर देंगे टेन एम्पियर वाले स्लॉट पे कर देंगे और इसे आपको दिखाते हैं हम। चलिए दोस्तों, अब एक टर्मिनल को मैंने इससे कनेक्ट कर दिया इसी में, और ज़रूरत है कि आप थोड़ा टाइट कनेक्ट की, की, किया कीजिए, तभी जो है करंट अच्छे तरीके से मेज़र होता है। सीरीज़ में हमेशा करंट को मेज़र करते हैं डिवाइस के साथ। तो ये हम यहाँ पे देख रहे हैं कितना ये कनेक्ट कर दिया हमने, अब देखिए, और आप देख सकते हैं यहाँ पे 5.64 करंट जो है फ्लो कर रहा है एम्पियर्स का इस बैटरी के अंदर। सुबह का समय है, अभी सुबह है, लगभग सवा आठ, आठ बीस हो रहा है घड़ी में, और ये 5.65 एम्पियर से चार्ज कर रहा है इसे। हालांकि जैसे जैसे दिन बढ़ेगा, 10-11 बजेंगे, ये एम्पियर बढ़ता जाएगा सूर्य की इंटेंसिटी के साथ। तो
दोस्तों अभी जो है धूप एग्जैक्टली शार्प हेड पे है और एक बज रहा है, और अभी जो है आपका इसका करंट दिखाते हैं। सुबह में मैंने करंट चेक किया था तो कम आ रहा था, तो मैं इसको एक बार फिर से ये देखिए, मैं इसका करंट जो है आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये करंट जो है वो seven point five four five three ampere दे रहा है इस वक्त एक बजे।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे कनेक्ट कर दिया है और ये डायरेक्टली इस Solar Panel से। अब हम शाम को आएंगे और देखेंगे ये बैटरी का कितना वोल्ट तक चार्ज करती है। दोस्तों इस वक्त आप देख सकते हैं शाम हो गया है और शाम के लगभग छः पंद्रह हो रहे हैं हमारे घड़ी में, और धूप देखिए चला गया है छत पर से। अब थोड़ी देर में सूर्यास्त होगा और ये बैटरी हमारा चार्ज हो रहा था। देखेंगे अब इसका कि कितना चार्ज हुआ है। तो इस चार्जिंग जो है हमने हटाते हैं और हटाने के बाद इसे टेस्ट करते हैं। बेसिकली हम इसे यहीं से जो है डिस्कनेक्ट कर देते हैं।
मल्टीमीटर लगाएँगे और मल्टीमीटर लगा के चेक करके आपको बताते हैं कितना वोल्टेज हुआ है चार्ज होके। नेगेटिव हमने कनेक्ट कर दिया इस टर्मिनल से और पॉजिटिव जो है इसमें हम कनेक्ट करेंगे अब। ओके, सो मैं इसे पकड़ता हूँ और ये देखिए जो वोल्टेज है वो यहाँ पे वो मिल रहा है आपको 12.5 वोल्ट। तो आपने देखा अभी कि इस बैटरी को हमने 12.5 वोल्ट तक चार्ज किया, 10.3 था, 10.3 था और वो फुल्ली डिस्चार्ज हो गया था। इसे 12.5 तक ये 10 घंटे में हमने इसे सवा आठ में कनेक्ट किया था, सवा छः में डिस्कनेक्ट किया, 10 घंटे हुए और उसमें ये इतना अच्छा पहुंचा चार्ज। हालांकि ये फुल चार्ज नहीं हुआ है डेफिनेटली, क्योंकि इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। ये 230 एच की बैटरी है, एक्साइड का सबसे जो बेस्ट परफॉर्मिंग बैटरी होता है I T eight fifty है और इसलिए ये फुल चार्ज नहीं हुआ है। लेकिन क्योंकि ये जो पैनल है मैंने यहाँ पे एक लगाया, इसकी जगह पे अगर दो 180 वाट्स के पैनल लगा दूँ, ये डेफिनेटली 10 घंटे में फुल चार्ज कर देता है। पैनल में आपको लगाना होगा दोनों और बस। और अगर एक पैनल ही आपके पास, तो बैटरी अगर आपके पास 130 एच की है, जैसे मेरे पास जो पुरानी बैटरी थी वो 130 एच की, अगर वो यूज़ करता तो आराम से ये 10 घंटे में चार्ज कर देता है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे कुछ चीज़ें और आपको बता दूं कि मैंने आज चार्ज कंट्रोलर नहीं इस्तेमाल किया है। तो अगर आप वो charge controller M P P T charge controller इस्तेमाल करते हैं तो वो थोड़ी एफिशिएंसी को बढ़ाती है, करंट को थोड़ा ज़्यादा खींचती है, वोल्टेज को कंप्रोमाइज़ करती है और उस हिसाब से और ज़्यादा फास्ट फास्ट चार्जिंग करता है। तो कुल मिला जुला के अगर कहा जाए तो ये लूम सोलर का जो पैनल है हम आप हमने जो यूज़ किया वो काफ़ी बेहतर है। और आप भी अगर यूज़ करना चाहते हैं, आपके पास बैटरी है, आप परेशान हैं पावर कट से, तो ये एक बेस्ट सॉल्यूशन है। आंख बंद करके आप परचेस कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस लिंक पे जाइए, वहाँ से लूम सोलर का ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएंगे और वहाँ से आप कुछ डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके सब परचेस करिए। वीडियो देखने बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day guys.